अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to gaming and information. Guys आज जो है वो हमारे kinemaster के tutorial को लेके चौथी क्लास है, जिसके अंदर हम ये बात सीखने जा रहे हैं कि आप किस तरीके से अपनी वीडियो के अंदर टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं। यानी कि अगर आप चाह रहे हैं कि आप अपनी वीडियो के ओपनर के अंदर कोई टेक्स्ट कुछ लिख के लगाएं अपना, तो वो आप किस तरीके से लगा सकते हैं। या फिर अगर आप चाह रहे हैं कि आप एंड ऑफ the video कोई मैसेज दें, तो आप ये किस तरीके से कर सकते हैं। प्लस कि जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरी वीडियो के नीचे मेरे चैनल का नाम लिखा हुआ आ रहा है Gaming and Information, और वो जो है एनिमेशन के अंदर आया है, उसके ऊपर मार्किंग भी हुई हुई है, शेडो भी आ रहा है और वो ग्लो भी हुआ हुआ है, यानी कि चमकदार भी हुआ हुआ है। तो ये तमाम काम आप किस तरीके से कर सकते हैं, ये चीज़ें हम सीखेंगे अपनी आज की इस वीडियो में। तो गाइस मेक श्योर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बिलखसूस न्यू यूट्यूबर्स के साथ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। इसके अलावा पिछली वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वो चेक करें। फिर हम चलते हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन की तरफ।
गाइस हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन की तरफ और आपने जो है यहाँ पे प्लस के निशान के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद 16:9 सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप ये सेलेक्ट करेंगे आपके सामने एक न्यू प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा, शो हो जाएगा। यहाँ से अब आपने वो फाइल, वो वीडियो, वो तस्वीर सेलेक्ट करनी है जिसके ऊपर आपने टेक्स्ट को लगाना है। मेरे पास ऐसी कोई वीडियो नहीं है, मैं जस्ट यहाँ से इसके अपनी तस्वीरें जो इस एडिटर के पास हैं वो यहाँ से मैं कोई भी सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके ऊपर आपको एक ओपनर बना के दिखाता हूँ और उसके ऊपर जो है मैं आपको टेक्स्ट के ऊपर कंप्लीट वर्क भी करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये ब्लैक वाला मेरे को थोड़ा बेहतर लग रहा है, मैं इसको सेलेक्ट कर लिया है मैंने। इसके बाद आप राइट हैंड के ऊपर एक टिक का निशान देख रहे हैं, उस पर क्लिक कर दें। मैं कर चुका हूँ और ये बातें मैं आपको पिछली वीडियो के अंदर भी इन डिटेल बता चुका हूँ। तो हमारे पास जो है एक बैकग्राउंड आ गया है, एक तस्वीर आ गई है। अगर आप किसी वीडियो के ऊपर टेक्स्ट लगा रहे हैं तो आपके पास वो वीडियो आ चुकी है। अब यहाँ पे हमारे पास चौथा ऑप्शन है टेक्स्ट का। मैं यहाँ से टेक्स्ट का ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, आप भी सेलेक्ट कर लें और वो चीज़ लिखें जो आपने अपनी वीडियो के ऊपर लगानी है। मैं Gaming and Information लिख लेता हूँ जस्ट फॉर एग्जांपल, क्योंकि मैं ओपनर बनाना भी सिखा रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे मैं Gaming and Information लिख लेता हूँ। इसके अंदर मैं आपको एक बात बता दूं कि ऐसा कोई मसला नहीं है कि आपने एक बार लिख लिया तो आप उसको चेंज नहीं कर सकते, आप उसको री एडिट भी कर सकते हैं और जितनी भी एडिटिंग आपने अपने टेक्स्ट के ऊपर करी होगी वो वैसे की वैसी रहेगी। तो हमारे पास हमारा टेक्स्ट जो है वो आ चुका है हमारे एडिटर के अंदर। अब आप देख रहे हैं कि जैसे हमने टेक्स्ट को ऐड करा हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शन शो हो रहे हैं। हमारे पास पहला ऑप्शन है कि आप इसका फ़ॉन्ट साइज़ तब्दील कर सकते हैं। ये तो एक नॉर्मल ऑप्शन है जो कि हर बंदा इजीली यूज़ कर सकता है। अभी जितने भी ऑप्शन आपको देख रहे हैं इन एनिमेशन, इस पर हम ट्राई करते हैं, नन है अभी। फेड करते हैं तो आप देख रहे हैं किस टाइप की चेंजेस आ रही है। पॉप करते हैं तो इस टाइप की चेंजेस आ रही है। इस तरीके से ये सारी की सारी आप अपने टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। ये है इन एनिमेशन।
जो भी आपको बेहतर लगे उसको आप सेलेक्ट करें और टिक कर दें, यानी कि डन कर दें। हमारे पास ये काउंटर क्लॉकवाइज भी है, यानी कि आपका जो टेक्स्ट है वो जैसे घड़ी घूमती है उस टाइप का भी घूमेगा, और अगर एंटी क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो वो उसके उलट घूमेगा। इसके बाद हमारे पास ऑप्शन आता है ओवरऑल। ओवरऑल पर सेलेक्ट करा हमने। अब आप देख रहे हैं कि ये हमारे टेक्स्ट के ऊपर एक न्यू लुक आ रहा है। फ्लिकर यानी कि जो है वो आपको ब्लिप होता हुआ नज़र आएगा। पल्स यानी कि जैसे कि हमारी धड़कनें चलती हैं रुक रुक के, उस टाइप का आपको नज़र आएगा। जिटर मतलब होता है कि बरसना, मतलब अजीब सी जो है ना हालत हो जाना, खिंचाव सा हो जाना। तो इस टाइप के यहाँ पे आपको एनिमेशंस देखने को मिल जाएंगे। फाउंटेन ये जो है भी आपको दिख रहा है कि एक न्यू लुक आ रहा है हमारे टेक्स्ट के अंदर। तो ये तमाम आप एनिमेशन जो हैं वो अपने टेक्स्ट के अंदर यूज़ करके एक न्यू इफेक्ट, एक न्यू डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। रिंग जैसे कि हमारी टून बजती है, चलती रहती है, चलती रहती है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने टेक्स्ट के ऊपर भी इस्तेमाल करें और अपने टेक्स्ट को एक बेहतर लुक दें। यहाँ से मैं इसको भी टिक कर देता हूँ और डन कर देता हूँ। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आता है आउट एनिमेशन का। इसको छोड़ दें और रोटेट और मिररिंग में आ जाए। अब इससे क्या होगा, यहाँ पे मैंने इसको क्लिक करा लेकिन आपको कुछ तब्दीली नज़र नहीं आ रही। मैंने दोबारा नीचे रोटेट पे भी क्लिक करा, लेकिन अब आपको वीडियो चला के दिखाता हूँ। तो अब आप देख रहे हैं कि हमारा जो टेक्स्ट था वो वर्टिकल हो चुका है। अब मैं अगेन इस पर क्लिक करता हूँ, ऑप्शंस में आता हूँ। अब हमारे पास दो ऑप्शन है, रोटेट और मिररिंग। मिररिंग का मतलब होता है कि यार शीशे जैसे शीशे के अंदर आपको चीज़ें उल्टी नज़र आती हैं, इस तरीके से आपको ये इफेक्ट डालने के बाद आपका जो टेक्स्ट होगा वो उल्टा नज़र आएगा। नीचे वाला रोटेट है, ऊपर वाला मिरर का ऑप्शन है। जैसे आपका टेक्स्ट जो है वो जैसे मिरर के अंदर चीज़ें उल्टी हो जाती हैं, इसी तरीके से आपका टेक्स्ट भी उल्टा हो जाएगा। इसको हम डन करते हैं, बिल्कुल सही कर लेते हैं। यहाँ से ये हमारा सही हो गया और अब यहाँ से मैंने इसको क्लिक करके डन कर दिया। अब वीडियो चला के देखते हैं कि हमारा जो है टेक्स्ट कैसा लग रहा है। अभी तक जो है वो हमने सिर्फ अपने टेक्स्ट को जो है वो हमने ब्लिंक किया है और रोटेट किया है, ये चीज़ें हमने सीखी। अब इसके ऊपर खूबसूरती कैसे लानी है ये चीज़ें हम सीखते हैं। दोबारा अपने टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं हम, ब्लेंडिंग के ऑप्शन में आ गया। इसके बाद हम चेक करते हैं ओवरले, मल्टीपल। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको जो है वो हमारा जो टेक्स्ट था वो थोड़ा धुंधला और थोड़ा सा शेडो टाइप नज़र आ रहा है। तो इससे जो है ये हमें ये फ़ायदा होता है कि हमारा जो टेक्स्ट है वो थोड़ा शेडो टाइप का हो जाता है, ब्लेंड हो जाता है, यानी कि उसमें मिलावट सी हो जाती है। जो भी कलर बैकग्राउंड में होगा वो उसके हिसाब से मिलावट में आ जाएगा, उसके हिसाब से उसी रंग में आ जाएगा जिस टाइप का जो है वो हमारा बैकग्राउंड होगा, यानी कि जो है बैकग्राउंड की मिलावट हो जाएगी ब्लेंडिंग से। इसको भी हमने डन कर दिया। अब हमारे पास जो है इसको चला के देख लिया हमने। अब आप देख रहे हैं कि हमारा टेक्स्ट जो है वो ब्लेंड हो चुका है, उसमें मिलावट हो चुकी है पिछले वाले कलर की। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आता है टेक्स्ट ऑप्शन का। इसके अंदर क्या होता है कि आप अपने टेक्स्ट को अंडरलाइन कर सकते हैं। यू का जो आपको ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो टेक्स्ट है वो अंडरलाइन हो जाएगा। यहाँ पे ये ऊपर वाला तीन ऑप्शन है, इससे जो है हमारा टेक्स्ट जो है वो सेंटर में आ जाता है। इसको भी हमने डन कर दिया। अब हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है आउटलाइन का। ये है हमारे पास मेन ऑप्शन, इसको अनेबल करें। जैसे आप अनेबल करेंगे तो अब आप अपने टेक्स्ट के अंदर वाज़ा फ़र्क देख रहे हैं। इसमें आप जो है कलर भी तब्दील कर सकते हैं और जैसे ही आप ये बढ़ा देंगे, ये लेयर जो है बढ़ाएंगे तो आपका टेक्स्ट कुछ इस टाइप का हो जाएगा, जैसे कि आपको इसके अंदर दिख रहा है कि हमारे टेक्स्ट के अंदर पूरी जो है वो एक कलरिंग हो चुकी है आउटसाइड की तरफ। अब हम जो है वो दोबारा इसको मज़ीद ऑप्शन ट्राई करते हैं। आउटलाइन के बाद हमारे पास ऑप्शन है शेडो का। शेडो पे आप क्लिक करेंगे तो जो आपका टेक्स्ट है उसके ऊपर उसका जो शेडो होगा, उसका जो साया होगा वो आपको नीचे दिखने लगेगा। अब ये जो है ब्लैक कलर है, इसलिए इसके अंदर आपको ज़्यादा मालूम नहीं हो रहा। इसको जब आप किसी और कलर में करेंगे तो आपको क्लियरली मालूम चल जाएगा। इसको भी हम डन कर देते हैं और एक बार चला के देखते हैं। अब आप देख रहे हैं कि अंडरलाइन भी हो चुका है, एक शेडो भी आ रहा है और एक अच्छा सा हमें जो है वो ओपनर लग रहा है। अब हम अगेन इसके ऊपर क्लिक करते हैं और जो हमारे पास मज़ीद ऑप्शन है वो ट्राई करते हैं। ग्लो, ग्लो मतलब होता है किसी चीज़ को चमकदार बनाना, तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं। इसके ऊपर हम येलो रंग का जो है वो ग्लो करते हैं, यानी कि येलो रंग की चमक डालते हैं। अनेबल कर दिया। अब आप देख रहे हैं कि हमारे पास नहीं शो हो रही, तो अभी हम टेक्स्ट चला के देखते हैं, आपको मालूम चल जाएगा कि कितना वाज़ा फ़र्क है। ये देख रहे हैं हमने जैसे जो है ऊपर की लेयर बढ़ाई है तो हमारे पास इसके ऊपर पूरी येलो रंग की कवरिंग हो गई है। यहाँ से आप कलर भी तब्दील कर सकते हैं। कलर के ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके पास पूरा एक कलर का चार्ट ओपन हो जाएगा। इसके अंदर हमारे पास टाइप्स है कि आप किस तरीके से कलर को तब्दील कर सकते हैं। लास्ट वाले के अंदर टाइप्स हैं, इसको हम डन कर देते हैं। और जो हमारे पास लास्ट ऑप्शन बचा है कलर बैकग्राउंड का, उसको इस्तेमाल करके देखते हैं कि उससे हमारी ओपनर के ऊपर, हमारे टेक्स्ट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ने वाला है। इसके अंदर एक पूरी पट्टी आ जाती है। ये आप देखें लास्ट ऑप्शन है बैकग्राउंड कलर का, इस पर हमने सेलेक्ट करा और अब आप इसको अनेबल करेंगे तो अब आप देख रहे हैं हमारा टेक्स्ट के ऊपर एक पट्टी आ चुकी है। इसका हम कलर तब्दील कर लेते हैं। आप कलर जो है हर चीज़ के अंदर तब्दील इजीली कर सकते हैं। कलर के ऊपर क्लिक करेंगे, कलर चार्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ से अब जो है हमने एक येलो कलर सेलेक्ट कर लिया है। अगर फुल को अनेबल करते हैं, फुल विद बैकग्राउंड को, तो ये पूरे बैकग्राउंड के ऊपर आएगा। और इसको जो है वो हम कलर दोबारा अगेन तब्दील करते हैं क्योंकि येलो से मज़ा नहीं आ रहा। और यहाँ से मेरे को जो है थोड़ा फ़िरोज़ी टाइप का कलर चाहिए या फिर जो है वो ऐसा कलर चाहिए जो कि बैकग्राउंड से मैच हो। कुछ ये सुरमई टाइप का जो है हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब इसको हम चला के देखते हैं अपने पूरे ओपनर को कि हमारा ओपनर कैसा लग रहा है। तो गाइज़ ये देख रहे हैं आप, एक बेहतरीन हमारे पास जो है ओपनर बन चुका है। इसके अंदर अब आप जो भी ऑडियो डालना चाहें वो ऑडियो आप डाल लें। अगर स्टिल आपको कोई क्यूरी है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। मैं आपको अपना टेक्स्ट री एडिट करके दिखा देता हूँ। इसके ऊपर आए हमने जो है फिर टेक्स्ट के ऊपर जो आपको कीबोर्ड दिखा है इस पर क्लिक करा और हमारे सामने ये लिखा हुआ है कि जो हमने पहले लिखा हुआ था इसको रिमूव करा। और अब मैं लिख लेता हूँ दी चैम्पियन, जो कि मेरे चैनल का पुराना नाम या फिर इसके साथ में एक नाम लगाया करता था दी चैम्पियन, तो अब वो मैंने हटा दिया है और अब आपके सामने हमारा टेक्स्ट चेंज हो चुका है। तो आप टेक्स्ट के ऊपर फुल वर्क करने के बाद भी टेक्स्ट के वर्डिंग को चेंज कर सकते हैं। तो गाइस ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको ओपनर बनाना भी सिखाया और टेक्स्ट के ऊपर आप किस तरीके से काम कर सकते हैं ये भी सिखा दिया। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।